जैमात अजी दोस्तों वेल्कम बेक टू माई यूट्यूब चैनल ग्रीन प्लैनेट तो फ्रेंड्स आज मैं बात करूंगी आपसे नस्ट्रेशियम सीड्स के बारे में नस्ट्रेशियम देखिए नस्ट्रेशियम जो फूलों का एक बेल टाइप की चीज़ होती है बेल शोटे से पॉट्याट में लग जाती है तो लगी यह लास्ट यह के मेरे सीड्स हैं जो मैदे क्लेक्ट किया थे काफी सारे सीड्स वन जाते है आप अगर एक बर आपको मिल जाए तो आपके गार्डन में मतलब ऐग सारे बन जाएंगे क्योंकि बीज बहुत सारे बंते हैं तो आये देखते हैं इसको कैसे करते हैं, इसका ताइमम आ गया है ग्रो करने का, gonna, सोइल देखते हैं इसमें मैंने लिए थोड़ी सी कोकोपीट,, dealing मिट्ची लिए एशमें और से लिया है, जामनाकी रहे हैं वह मैंने लिए क्योंकि इसको बहुत सॉफ्ट हमें रखना है जैसे कि मैंने और वीडियो में आपको बताया क्योंकि जब आप सीडलिंग करते हैं तो उसकी जो मिट्टी होगी सॉइल मिक्स जो होगा वह बहुत ही सॉफ्ट होना चाहिए क्योंकि हार्ड होगा तो बीज को निकलने में प्रॉब्लम होती है उसको बहुत सॉफ्ट होती है तो वह एजिली निकल जाता है तो आप इसको इसमें कोको पीट 50% ले लिजिए 40% इसमें रिवर सेंड ले अनुट है जो हमलित हो आशड़े हैं गणजाए है और हमने वह इसको रखें कि यूजा अच्छा बांदे भा有la जाए साओ अच्छा बिए। इसमें फिल करने के बाद जो कोई मोटी मिटी वगेरा कुछारी होगा उको से हटा दीजिए तो ऺिए तो आप में दालते हैं सीड्स यह मैंने ले लिए हैं सीड्स अब इदिए करके मैं सारे में डाल दूंगी एक एकी बीज डाली क्योंकि इसमें बहुत जादा बड़ी सीडलिंग ट्रेन है यह बहुत चोटी सी है तो एक एक बीज आप डाली इसके अंदर एक ही काफी होगा क्योंकि अगर जादा डाल देंगे तो इसको रूट्स के लिए जगा नहीं बचेगी और आपका प्लांट ज झालें डालेंगे डालेंगे इसको पहले हम कवर कर दे देंगे भी दिरीकी मेरे सारी सीड डल गया है तो देखिये मैं किसी किसी में दो भी डाल देती तो अगर जरूरी होता है अगर यह खुला रहेगा तो जर्मनेशन इसमें नहीं होगी भांपा इसको क्योंकि जो बीच आपकर हे जरये उपर उसे अंदर कर दिजिि आप उंग्ली से meno आप सारे सटप लिजह रूदीजी तो लेंडु यह सीड ससारे ढख दिए हैं मैंने पूरा इसको कवर कर दिया है कि यह मैंने एक जैसा कर दिया है यह सारे मैंने ढग दिया है कोई बीज आपका ऊपर आ गया तो उसे आप अंदर कर दीजिए हाथ से यह को अब हमने कर दिया है और इसके हम इसके उपर डालते हैं पाणी कर दीजिए बहुत तेज इसस्पेड वाला पानी मत लीजे आप क्योंकि इसको बहुत लाइट करना ताकि बीज ना निकल जाए हमारे उपर हमारे इसमें ऊपर आ जाएंगे बीज नहीं तो कि देखिए मैं इसको पूरा कीला कर दूंगी जो ट्रे के नीचे तक पानी आ जाएगा नास्टेशियम जो है वो बहुत ही प्यारे फूल होते हैं दो कलर है मिरे पास एक यलो है एक औरेंज है तो फूल बहुत अच्छे होते हैं छोटी सी बेल में ही इतने सारे फूल आ जाते हैं कि वो पूरा गार्डन आपका ऐसा लगता है यलो या औरेंज हो रहा है एक दम हनम इसके लीव्स होती है वो भी अपने आप में बहुत खुबसूरत होती है लीव्स का क्या है इसमें आपकी गोल लीव्स आती है जितने भी पत्ते होंगे वो गोल होंगे राउंड शेप में होते हैं तो अपने आप में बहुत जैसे कमल का फूल होता है उसमें बड़े पत्ते लेकिन इसमें बहुत चोटे-चोटे से पत्ते होते हैं लेकिन आते बहुत खुबसूरत से पत्ते हैं जब तक फूल नहीं आते हैं तब तक भी आपका पौधा ही बहुत ही खुबसूरत लगता है देखने में बहुत अच्छा होता है अच्छा यह एडेबल भी है इसको आप फुड कलर बना सकते हैं बहुत की हैं इसके कारण भी अच्छा है आपके घर में पैट्स हैं डॉट अगे रहे हैं हैं तो फ्रेंट्स अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो इसी के साथ आप से विदा लेते हुए फ्रेंड्स बाई